सुबह सुबह हत्यारे ससुर ने घर की बहू और बच्चों के शव को बोरे में बंद कर घर से बाहर फेंकने की फिराक में निकल ही रहा था कि बहू का भाई सामने आ गया। बहू के भाई को देखते ही ससुर समेत सभी हत्यारे की घिघी बंद गई और वो बोरे में बंद शव को वहीं फेंक कर भाग निकले। बहू के भाई को पता ही नहीं था कि बोरे में क्या है, पर बहन के ससुराल वालों की हरकत से बहू के भाई को एक अनहोनी आशंका ने ग्रसित कर लिया। वह घर में गया और अपनी बहन और भांजी को आवाज देने लगा, पर कोई सामने नहीं आया। तब तक उसकी आवाज पर आसपास के लोग जरूर इकट्ठा हो गए। दरअसल मोतिहारी के मधुबन थाना क्षेत्र के बहुआरा गांव निवासी धर्मेंद्र भगत की पत्नी धर्मशिला देवी, उनके छह साल की पुत्री काजल कुमारी और चार साल का बेटा हिमांशु कुमार की निर्मम हत्या शनिवार की सुबह कर दी गई। घटना के संबंध में मृतका के भाई नागेंद्र कुमार ने बताया कि शुक्रवार के शाम बहन से उसकी बात हुई थी और बहन ने कहा था कि भांजी के गले का हनुमानी धागा टूट गया है, जिसे बदलवाना है, सो सुबह ही आना। सुबह भाई ने बहन को फोन किया तो मोबाइल ऑफ बताया तो भाई बहन के घर मिलने पहुंच गया। मृतका के भाई ने देखा कि बहन के ससुर सुरेंद्र भगत, भैंसुर जितेंद्र भगत दो बोरे को लेकर कहीं जा रहे थे। पूछने पर बताया कि वे उसकी बहन भगनी भगना का दाह संस्कार करने जा रहे हैं। इतने पर भाई ने शोर मचाना शुरू कर दिया तो आरोपी बोरे को जमीन पर फेंक कर भाग निकले। एक बोरे में उसके बहन की लाश थी तो दूसरे बोरे में भगना और भगनी की लाश बंद किया हुआ था। मृतका के भाई के शोर पर आसपास के लोग पहुंच गए और पुलिस को सूचना दी गई। सूचना मिलते ही घटनास्थल पर मोतिहारी एसपी नवीन चंद्र झा, पकड़ी दयाल डीएसपी सुनील कुमार, मधुबन थानाध्यक्ष राजेश कुमार पहुंच गए और मामले की छानबीन में जुट गए। मृतका के साथ उसके बेटे और बेटी की हत्या का आरोप मृतका के ससुर सुरेंद्र भगत, भैंसुर जितेंद्र भगत और बड़ी गोतनी कंचन देवी पर लगाया गया था। घटना के संबंध में एसपी नवीन चंद्र झा ने बताया कि मृतका के परिवार वालों ने सूचना दी है। जब वे घटनास्थल पर पहुंचे तो संदिग्ध अवस्था में महिला समेत दो बच्चों का शव मिला है। महिला के भाई के बयान पर एफआईआर दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही।
मुझे क्या किया था, कल शाम को फ़ोन किया था, हनुमानी में धागा डलवाना था। तो मैं आए हुए थे हनुमानी लेने के लिए, तो देख रहा हूँ तो इसके क्या कहते हैं जो भैंसुर है जो जितेंद्र जित, तो उन्होंने क्या कहते हैं मेरे भगना और भगनी के जो एक छः साल का है एक चार साल का है, उसको क्या कहते हैं बोरे में भर के लेके जा रहे थे कंधे पे।
और मेरी बहन को क्या किया था सुरेंद्र भगत जो इसके ससुर है वो कंधे पे लेके जा रहे थे।
हम्म हम्म।
तो जब मैं पूछा हूँ तो इसमें क्या है तो क्या कहते हैं जितेंद्र ने क्या किया था दोनों बच्चे को पटक के भाग गए हैं और उसके बाद में जब मैं हाला किया हूँ तो सुरेंद्र भगत भी क्या किया था भाग गए हैं।
अच्छा। और आपके सामने लोग भाग गए हैं।
हाँ, मेरे सामने में भागे हैं।
सूचना दिए हैं उसके बाद पुलिस को आप?
हाँ तो प्रशासन को फ़ोन किए हैं।
अच्छा।
दो आदमी और क्या किए थे यहाँ के बगल के थे और उसके बाद में जितेंद्र का क्या किया था घरवाली भी थी।
हम्म।
पांच लोग थे।
और सारे लोग घर छोड़ के चले गए।
सारे लोग भाग गए हैं।
सूचना प्राप्त हुई थी पुलिस को कि यहाँ पे संदिग्ध अवस्था में एक महिला और उनके दो बच्चों की लाश मिली और जो महिला के घर वाले हैं उन लोगों ने सूचना दी थी।
जी।
यहाँ पे थाने की पुलिस पहुँची है और उसके बाद एसडीपीओ और अभी मैं भी पहुँचा हूँ यहाँ पे और संदिग्ध अवस्था में मृत्यु हुई है। अभी हम लोग इसको पोस्टमार्टम के लिए भेज रहे हैं। गले पे निशान भी है, तीनों जो माँ और दोनों बच्चे के गले पे निशान है।
जी।
पोस्टमार्टम के बाद स्पष्ट हो सकेगा कि क्या मामला है। और हम लोग अभी जो उनके महिला के घर वाले हैं उन लोगों के स्टेटमेंट पे एफआईआर दर्ज की जाएगी और आगे की कार्रवाई की जाएगी।
जी।
बहरहाल इस पूरे मामले को देखकर आसपास के लोग भी सिहर गए कि ऐसा कोई घर का आदमी हो सकता है जो परिवार के ही दो छोटे मासूम बच्चे और बहू की हत्या कर बोरे में पैक कर और उसे बाहर नदी में फेंकने की तैयारी कर ली हो। इससे बड़ी नृशंसता क्या हो सकती है? खुलासा के लिए मोतिहारी से अरविंद कुमार की ये खास रिपोर्ट।